गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कक्षा 10 के विद्यार्थियों का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। उम्मीद करता हूँ आपने English by Umesh Guru channel को सब्सक्राइब कर लिया है और उसकी प्लेलिस्ट में आपको कक्षा 10 की पूरी Golden Rays बुक और ग्रामर आपको मिलेगी, इसलिए आप English by Umesh Guru channel को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के साथ ही प्लेलिस्ट को ओपन करके देखें। आज का हमारा लेसन रहेगा The Tale of The Bishnois. Fourth chapter है आपकी बुक Golden Rays का। टेल मीन्स होती है कहानी और बिश्नोईज एक जाति है, एक संप्रदाय है जो कि हमारे पश्चिमी राजस्थान में आ, ये संप्रदाय और ये जाति निवास करती है, बिश्नोई जिसे कहते हैं, बिश्नोई। तो टेल ऑफ बिश्नोई, बिश्नोईज की कहानी को पढ़ते हैं हम। क्या कहानी है इसके अंदर, बहुत ही शानदार एक स्टोरी है, टेल है ये, टेल मीन्स कहानी जैसा कि बताया। चलो स्टार्ट करते हैं। टुडे मारवाड़, मारवाड़ आप जानते हैं किसे कहते हैं? मारवाड़ का मतलब है अपने जोधपुर, जैसलमेर, जालौर, बाड़मेर, ये वाले जिले, इन जिलों को मारवाड़ की श्रेणी में लिया जाता है। Today Marwar is a treeless waste of sand and rocks. आज मारवाड़ ट्रीलेस, पेड़ रहित या वृक्ष रहित, वेस्ट, वेस्ट मीन्स बंजर है। आज मारवाड़ वृक्ष रहित बंजर है ऑफ सैंड एंड रॉक्स। यहाँ पे इस बंजर में आपको केवल सैंड, रेत मिलेगी और रॉक्स, चट्टाने मिलेंगी। तो वृक्ष रहित चट्टानों का और रेत का बंजर है आज Marwar. The only growing things are thorny shrubs, a few tufts of short rough grass and an occasional stunted ber और babool tree. The only growing things, एकमात्र जो चीज यहाँ उगती है, आर थॉर्नी श्रब्स, कांटेदार झाड़ियां यहाँ पे उगती हैं। A few tufts of short rough grass, कुछ टफ्ट्स मिल जाते हैं, कुछ गुच्छे मिल जाते हैं छोटी घास के, जो कि रफ है, ऊबड़ खाबड़ घास के कुछ गुच्छे दिख जाएंगे आपको उगे हुए। एंड एन ओकेजनल, और यहाँ वहाँ स्टंटेड, बौने बौने से, छोटे छोटे से, स्टंटेड मीन्स बौने, छोटे, ठूंठ जिसको कहते हैं, स्टंटेड बेर और बबूल ट्री, यहाँ वहाँ बेर और बबूल के पेड़ आपको दिख जाएंगे, यही उगते हैं केवल यहाँ। छोटी छोटी घास, झाड़ीदार झाड़ियाँ, और यहाँ वहाँ आपको छोटे छोटे से पेड़ बबूल के और बेर के उगे हुए नजर आएंगे। But incredibly you can even in this desert come across the odd village with groups of well known khejdi trees. But incredibly, लेकिन अविश्वसनीय रूप से, you can, तुम पा सकते हो, इवन इन दिस डेजर्ट, यहाँ तक कि इस रेगिस्तान में तुमको अविश्वसनीय तरीके से पा सकते हो। Come across, come across means मिलना, तुम, तुमको मिल सकता है अविश्वसनीय तरीके से इस रेगिस्तान में द ऑड विलेज, एक आध गांव ऐसा मिल सकता है, with groups of well grown khejdi trees, जहां पे झुंड हैं, groups means group of trees, जहां पेड़ों के समूह हैं, of well known khejdi trees, जिस पेड़ को अच्छी तरह से जाना जाता है, खेजड़ी वृक्ष के समूह के गांव आपको मिल जाएंगे। कोई एक आध गांव इस रेगिस्तान में ऐसा मिल जाएगा जहां खेजड़ी वृक्षों का समूह है खूब जबरदस्त। This cousin of the babool is the kalp vriksha, the tree that fulfills all wishes. This cousin of the babool, बबूल की प्रजाति का ये पेड़ कौन सा? खेजड़ी। बबूल का चचेरा भाई है ये, बबूल की प्रजाति का ये पेड़ खेजड़ी इज द कल्प वृक्ष, इसे कल्प कल्प वृक्ष के नाम से जानते हैं। The tree that fulfills all wishes, ये वो पेड़ है जो सारी इच्छाओं को पूरा कर देता है, कल्प वृक्ष। खेजड़ी का ही दूसरा नाम कल्प वृक्ष है। A full grown camel can enjoy a midday siesta in its shade. Its foliage nourishes goat, sheep, cattle and camel. A full grown camel, एक युवा ऊंट, एक वयस्क ऊंट, कैन एंजॉय, आनंद ले सकता है, अ मिड डे सिएस्टा, अपने दिन की, दिन भर में, दिन भर का सिएस्टा मीन्स विश्राम, आराम, दिन भर के विश्राम को ले सकता है इन इट्स शेड, इसकी छांव में बैठ करके। तो एक ऊंट कल्प वृक्ष पेड़ की छांव में बैठ के आनंद ले सकता है बैठने का। इट्स फाउलेज, इसकी जो पत्तियां हैं इस पेड़ की, खेजड़ी पेड़, पेड़ की जो फाउलेज है, पत्तियां हैं, नरिशेज गॉट, वो पालन पोषण करती हैं बकरियों का, शीप भेड़ों का, कैटल मवेशी एंड कैमल और ऊंट का। तो इसकी जो पत्तियां हैं वो चारे का काम करती हैं बकरी, भेड़, ऊंट और अन्य जानवरों के लिए। It's pod, और इसकी फली, जो इसके अंदर फली आती है, Can be made into a delicious curry, इसकी स्वादिष्ट कड़ी बनाई जा सकती है। And its thorns guards the farmers fields against marauding animals, और इसकी जो थॉर्न्स, जो कांटे निकलते हैं इसमें से, गार्ड्स वो रक्षा करते हैं द फार्मर्स फील्ड्स, किसानों के खेत की, अगेंस्ट द मैरोडिंग एनिमल्स, की जो आवारा जानवर हैं जो खेतों में यूँ घुस जाते हैं उनको खेतों में प्रवेश होने से बचाते हैं इसके कांटे। तो ये पेड़ पूरी तरह से एक उपयोगी पेड़ है मारवाड़ क्षेत्र में। किस प्रकार से कि एक ऊंट आराम से इसके छांव में बैठ के आनंद ले सकता है, इसकी पत्तियां चारे का काम करती हैं, इसके कांटे जानवर जानवरों से खेतों को बचाने का काम करते हैं। वंस अपॉन अ टाइम, एक बार, the desert of Marwar, Marwar का जो ये रेगिस्तान है, once upon a time the desert of Marwar had not conquered the vast territory over which it holds sway today. Once upon a time, एक बार की बात है, the desert of Marwar, Marwar का रेगिस्तान, हैड not yet conquered, अभी उसने इतनी विजय प्राप्त नहीं की थी, the vast territory, विस्तृत क्षेत्र पर, over which it holds sway today, आज जितने क्षेत्र पर यह शासन कर रहा है रेगिस्तान, उतने क्षेत्र को इसने नहीं जीता था। कहने का मतलब पहले रेगिस्तान उतना फैला हुआ नहीं था जितना आज ये रेगिस्तान फैला हुआ है। Even though the climate was the same as it is today, यद्यपि जो जलवायु थी वो वैसी ही थी वहां की जैसी कि आज है। The land was covered by thousands and thousands of khejri trees. पहले ये जो भूमि थी इस पर हजारों हजार खेजड़ी के पेड़ उगे हुए थे। And there was plenty of ber, kair and sangri, और बहुत अधिक मात्रा में बेर, कैर और सांगरी के वृक्ष भी थे। These plains were home to thousands of antelopes, ये मैदान घर थे हजारों बारह सिंगाओं के, ब्लैक बग्स काले हिरनों के, चिंकारा चिंकाराओं के, एंड नीलगाय, और नीलगाय जानवर के ये मका के ये घर हुआ करते थे। ये सारे पेड़ यहाँ इन मैदानों पर निम्न जानवर रहते थे। And on this bounty live the tribal Bhils, और इसी मैदान पर, इसी रेगिस्तान में रहती थी बहुत अधिक मात्रा में भील जनजाति भी निवास किया करती थी।
About three thousand years ago, 300 साल पहले, सॉरी तीन हजार, about three thousand years ago, तीन हजार साल पहले, hordes of cattle keepers began to pour into India from West and Central Asia. Hordes of cattle keepers, जानवरों को रखने वालों का समूह, बिगेन टू पोर, आना शुरू किया, इनटू इंडिया, भारत में। तीन हजार साल पहले जानवरों को रखने वालों की एक जाति थी, वो जातियां आने लगी भारत में फ्रॉम वेस्ट, पश्चिम से, एंड सेंट्रल एशिया, और मध्य एशिया और पश्चिम से ये जातियां भारत में आने लगी जो जानवरों को पालती थीं। Some of them spread into Marwar, उनमें से कुछ जातियां मारवाड़ में आकर के फैल गई थीं। The Bhils resisted their encroachment, but the invaders had horses and superior weapons and pretty soon took care of the Bhils. The Bhils resisted their encroachment, भीलों ने विरोध किया उनके अतिक्रमण का। जब ये जातियां आई यहाँ मारवाड़ में तो भील पहले से ही रह रहे थे, तो भीलों ने, अ, विरोध किया इनके अतिक्रमण का। But the invaders had horses, लेकिन आक्रमण करने वालों के पास घोड़े थे, एंड सुपीरियर वेपन्स, और उच्च किस्म के हथियार थे, एंड प्रेटी सून, और बहुत जल्दी, took care of the Bhils, बहुत जल्दी उन्होंने भीलों पर विजय प्राप्त कर ली थी। In any case the land appeared boundless, क्योंकि ये जमीन बहुत अनंत थी, ये रेगिस्तान बहुत दूर तक फैला हुआ था। And the Bhils retreated a little towards the Aravallis, और भील पीछे हट गए और पीछे हटकर वो अरावली, अ, पहाड़ है, वहाँ अरावली पहाड़ पर वो पहुँच गए, उसकी तलहटी में पहुँच गए। The population of Marwar was on the increase, और अब मारवाड़ की जनसंख्या बढ़ने लगी थी। The population of Marwar was also on the increase, अब मारवाड़ की जनसंख्या भी बढ़ने लगी थी क्योंकि जातियां आ गई थी आक्रमण करते हुए और भील तो पहले से ही थे, तो अब मारवाड़ की जनसंख्या बढ़ने लगी थी। बट एज सेंचुरीज पास्ड, लेकिन जैसे जैसे शताब्दियां गुजरी, the large herds of cattle began to affect the vegetation, जो मवेशियों का जो हर्ड्स समूह था, बड़े-बड़े जो समूह हो गए थे मवेशियों के, began to affect the vegetation, वो वनस्पति को प्रभावित करने लगे थे, वनस्पति को खत्म करने लगे थे, पेड़ पौधों को। The seedlings and the saplings were grazed down and had little chance to grow. Seedlings जो छोटे-छोटे पौधे होते थे, एंड सैपलिंग्स वही छोटे-छोटे पौधे, वर ग्रेज्ड डाउन उनको चरा दिया जाता था, and had little chance to grow, और इन छोटे पौधों के बहुत कम अवसर होते थे फिर बड़े होने के, क्योंकि छोटे-छोटे पौधों को ही, अ, जानवरों को खिला दिया जाता था।
तो वनस्पति प्रभावित होने लगी थी यहाँ की। Invaders and the tribal Bhils found less and less to sustain themselves. अब जो आक्रमणकारी थे और भील जनजाति थी, यहाँ found less and less to sustain, यहाँ रहना उनके लिए कठिन हो गया था। देमसेल्व्स, इन सभी भीलों का और सभी आक्रमणकारियों का अब इस जगह पर रहना कठिन हो गया था, क्योंकि यहाँ पे अब वनस्पति नहीं रही थी, सारी वनस्पति को जानवर खा गए थे। Finally the thirteenth century AD saw the final conquest of the Bhils by the Rathores of Kannauj. अंततः the thirteenth century, तेरहवीं शताब्दी एडी, एडी मीन्स क्या होता है? After death. A means after, D means death. और आफ्टर डेथ किसके? ईसा, क्राइस्ट की मृत्यु के बाद। तो ईसा तेरह शताब्दी, ईसावाद तेरह शताब्दी में क्या हुआ? The final conquest of the Bhils, भीलों को अंतिम रूप से हरा दिया गया था by the Rathores of Kannauj, Kannauj के राठौरों के द्वारा। The Rajput now ruled the whole Marwar, और अब राजपूत पूरे मारवाड़ पर शासन करने लग गए थे, क्योंकि अब भीलों को पूरी तरीके से हरा दिया था और पे शासन हो गया था किनका? राठौड़ों का। In the year 1451 AD, during the reign of Rao Jodhaji, one of the bravest of the Rathore king, an extraordinary child was born in the village of Pipasar. In the year 1451 AD, ईसाबाद 1451 में, ए मीन्स आफ्टर और डी मीन्स डेथ, मृत्यु के बाद, किसकी मृत्यु के बाद? ईसा की मृत्यु के बाद। तो ईसा 1451 में ईशाबाद, ईसा ईश, ईस्वी में 1451 ईस्वी में during the reign of Raja Rao, Raja Rao के शासन के दौरान one of the bravest of the Rathore king, राठौड़ों का एक बहादुर राजा, an extraordinary child was born, एक अद्भुत बच्चा पैदा हुआ राठौड़ों के यहाँ, in the village of Pipasar, Pipasar गांव में। His father was the headman Thakur Lohat and his mother was Hansa Devi. उसके पिता मुखिया थे जिनका नाम था ठाकुर लोहट और उनकी माता का नाम था Hansa Devi. The boy was called Jambaji, और उस बच्चे का नाम था Jambaji. As a little boy he was given the task of looking after his father's large herd of cattle and sheep. जब वो बच्चा था तो उसको he was given the task, उसको काम दिया गया था of looking after his father's large herd of cattle, उसके पिता के मवेशियों के समूह की देखभाल का काम दिया गया था, चराने का काम दिया था। एंड शीप, भेड़ों, भेड़ थी उसके पिता के पास बहुत ज़्यादा और मवेशियां थी, तो उन भेड़ों और मवेशियों को चराने और उनकी देखभाल का काम दिया गया था बचपन में उस बच्चे को। It was great fun to take the animals out grazing, उसको जानवरों को बाहर चराने ले जाने में बड़ा आनंद आता था। Lie in the shade of a khejdi tree, जाकर के वो खेजड़ी वृक्ष की छांव में लेट जाता था। And watch the herd of black buck, और काले हिरनों के समूह को देखता था। जाम्बाजी वॉज फैसिनेटेड, जाम्बाजी बड़ा आकर्षित होते थे, बड़ा ही मोहित होते थे बाय the लाइथ ग्रेस, एक अच्छी चाल पर। लाइथ मीन्स शानदार, शानदार जो मूवमेंट होती थी, लाइथ मीन्स मूवमेंट, एक अच्छी हलचल होती थी, उस अच्छी हलचल पर मोहित हो जाते थे। किसकी हलचल पर? ऑफ दिस हैंडसम एंटीलोप, जब बारहसिंगा चलता था तो बारहसिंगा की चाल पर मोहित हो जाते थे आ, Jambaji. And thought that there was no sight more enthralling than a fight between two well grown stages, stags. और वो सोचते थे there was no sight more enthralling, कि और कोई दृश्य इतना रोमांचकारी नहीं है, देन अ फाइट, एक लड़ाई के, between two well grown stags, जो दो वयस्क बारहसिंगा में लड़ाई होती है, उस बारहसिंगा की लड़ाई को देखने के अलावा और कोई रोमांचकारी काम है ही नहीं, वो ये सोचते थे। When, when Jambaji was 25 years old, जब जाम्बाजी 25 साल के हुए, a great disaster overtook the whole region, एक बहुत बड़ी विपत्ति ने इस क्षेत्र को घेर लिया था, एक बहुत बड़ी विपत्ति आ गई थी इस क्षेत्र पर। The small quantity of rain that used to come regularly ceased altogether. बारिश की थोड़ी बहुत मात्रा जो यहाँ होती थी नियमित रूप से सीज्ड ऑल टुगेदर, एकदम से होना बंद हो गई बारिश। The worst sufferers were the cattle, और सबसे ज्यादा दुखी और पीड़ित होने वाले यहाँ मवेशियां थी। In the first year of the drought, सूखे के पहले साल में, they could eat the bajra straw stored in the houses, उन जानवरों ने उस बाजरे के चारे को खा लिया था जो घरों में रखा हुआ था। पहली साल तो, पहली साल तो बाजरे का चारा खा लिया था इन जानवरों ने, मवेशियों ने जो घरों में रखा हुआ था। The second year was very bad, दूसरा साल और भी बहुत बुरा था।
There was not a blade of grass left standing anywhere कहीं भी अब घास की पत्तियाँ भी नज़र नहीं आ रही थी, बिल्कुल बची ही नहीं थी। People hacked at any trees they could find and fed the animals on the leaves लोगों को जो भी पेड़ मिलता था, उसे काट लिया करते थे और उसको अपने जानवरों को उसकी पत्तियाँ खिला देते थे। But even so there was not enough browse for all the huge animals लेकिन फिर भी इतना ब्राउज इतना चारा नहीं था for all the hungry animals भूखे जानवरों के लिए। And the drought continued for eight consecutive years और ये सूखा लगातार आठ वर्षों तक यहाँ जारी रहा मारवाड़ में। मारवाड़ में लगातार आठ वर्षों तक सूखा निरंतर रहा था। The people had hacked and hacked the last bit of foliage from all the trees लोगों ने पेड़ों से हैक्ड एंड हैक्ड काट लिया था और काट लिया था। लास्ट बिट ऑफ़ फाउलेज अंतिम छोटी छोटी पत्तियों को काट लिया था पेड़ों से which finally began to dry up और पेड़ भी अब धीरे धीरे अंततः सूखने लग गए थे। When the stored grain was exhausted जब घर में रखा हुआ अनाज एग्जॉस्टेड खत्म हो गया था पीपल एट खेजड़ी पॉड्स लोगों ने खेजड़ी की फलियाँ खाई and the flour of dried ber seeds और बेर की जो सीड्स थी गुठलियाँ, उनको सुखाया और सुखा करके आटा बना लिया था फ्लोर। उस आटे की रोटियाँ खाई लोगों ने। When this too was exhausted जब ये भी खत्म हो गया था, अब बेर नहीं बचे थे और बेरों की गुठलियाँ भी नहीं बची थी। They tore the bark of the sangri trees तो लोगों ने सांगरी पेड़ की छालों को, बार्क मीन्स छाल, सांगरी वृक्ष की छाल को उतार लिया and powdered and cooked it और इसको मिला करके इसका इसका आटा बना लिया छाल का एंड कुक्ड it और इसी को ही पका करके लोगों ने खाया। They hunted every one of the starving black bucks और उन्होंने शिकार किया प्रत्येक उस भूखे, भूख से मर रहे काले हिरण का और उसका शिकार करके खाया लोगों ने। एंड फाइनली और अंततः they abandoned all the ho all hope and migrated in the masses और अंत में उनकी सारी आशाएँ उन्होंने अबॉन्डेंट त्याग दी and migrated in the masses और समूह में वहाँ से पलायन कर गए, मारवाड़ से लोग चले गए। Tens of thousands of cattle perished on the way हज़ारों मवेशियाँ रास्ते में जाते हुए पेरिस समाप्त हो गई, मर गई थी। By now the whole country was barren और अब तक पूरा जो वहाँ का प्रदेश था वो बंजर हो गया था।
There was not a tree in sight for miles together मीलों तक कोई भी पेड़ नज़र नहीं आता था। नॉर अ सिंगल काउ ना ही कोई गाय नज़र आती थी और अ ब्लैक बग ना ही कोई काला हिरन नज़र आता था। The only people to hold on were big landlords like Jambaji's father केवल लोग जो यहाँ बचे हुए थे, वो बड़े बड़े जमींदार थे लाइक जम्बाजीज फादर जैसे कि जम्बाजी के पिता। With huge stores of bajra उनके पास बाजरा के बड़े बड़े भंडार थे। Somehow lasted through the difficult times और ये बाजरा उनके यहाँ बच गया था इस कठिन समय को गुजारने के लिए। तो जाम्बाजी के पिता जैसे बड़े बड़े जो जमींदार थे, जिनके पास बाजरे का स्टोर भंडार काफ़ी था, वो लोग यहाँ पे बच गए थे। बाकी के लोग यहाँ से छोड़ करके चले गए थे। तो यहाँ तक ही हम पार्ट वन में पढ़ेंगे। इसका पार्ट टू और पार्ट थ्री बहुत जल्दी मैं लेकर के आऊँगा। यहाँ से हम पार्ट टू पढ़ने वाले हैं। आ, बने रहिए गुरु उमेश चौधरी के साथ YouTube channel English by Umesh Guru पर पार्ट सेकंड और पार्ट थर्ड जल्दी लेके आऊँगा। इसके बाद इंग्लिश ग्रामर हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो बने रहिए आप मेरे साथ अपने इंग्लिश गुरु के साथ YouTube channel English by Umesh Guru पर। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।